अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद। मैं आई हूँ आपके लिए एक बार फिर से एक अंडा करी की रेसिपी लेकर, जो एकदम इंस्टेंट बन जाती है और जैसे अंडे अंदर से सूखे रह जाते हैं तो इस रेसिपी को बनाने के बाद आपके अंडों के अंदर तक जायका एकदम भर जाएगा और ये इंस्टेंट बनकर तैयार हो जाती है और खाने में कोई different टेस्ट देगी बाकी सारी अंडा करी इसके कंपैरेटिवली। तो इसको ज़रूर से ट्राई करिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। तो चलिए अपनी रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, हमने लिए हैं छः अंडे, तो इसको हमें बॉईल कर लेना है। इस टाइम पर मैं आपको एक टिप दूंगी कि हमेशा जब भी आप अंडे बॉईल करें तो हमेशा इसको कवर करके बॉईल करें। कवर करने से इसका टाइम भी बचेगा और गैस भी बचेगा, मीन्स दोनों सेविंग्स होंगी। तो बस लो मीडियम फ्लेम पर अंडे को 10 मिनट के लिए कवर करके बॉईल करना है और इसमें बॉयल्स आ गए हैं। अब ये अच्छी तरह से बॉयल्स हो चुके हैं और 10 मिनट भी कंप्लीट हो चुके हैं। इससे ज़्यादा बॉईल नहीं करेंगे क्योंकि कवर करने से बहुत जल्दी बॉईल होते हैं और एकदम खिले खिले अंडे बनेंगे। जब आप अंडों को छीलेंगे ना, तब आपको अंडे छीलने में मज़ा ही आ जाएगा। आप देखेंगे कि मैं किस तरीके से अंडों को छीलूँगी, कितने बढ़िया करके अंडे छीलेंगे। वो जो होता है ना, जब हम हमारे अंडे अंडे अच्छे से बॉईल नहीं होते हैं तो छिलका चिपक जाता है अंडों पर और बड़ी परेशानी होती है, अंडे भी ख़राब होते हैं छीलते टाइम। तो इस रेसिपी में वो बिल्कुल भी नहीं होगा, आपके फटाफट अंडे निकलेंगे छिलके से बाहर। तो चलिए मैं आपको अंडा छील कर दिखाती हूँ। तो जैसे मैं अंडा फोड़ लेती हूँ और उसका छिलका देखिए किस तरीके से एकदम निकल रहा है, फटाफट निकलेगा कि आपको अंडा छीलने में बहुत मज़ा आने वाला है। जब अंडे के छिलके चिपक जाते हैं वो नहीं निकलते हैं, अंडा भी उसमें से निकलने लगता है तो बड़ी इरिटेशन होती है। तो ऐसे अगर आप अंडे बॉईल करेंगे ना तो आपको बिल्कुल भी मतलब दिक्कत नहीं होगी, फटाफट अंडे निकल आएंगे। तो आपको बस 10 मिनट के लिए कवर करके बॉईल करना है अंडे को, बस यही एक टिप है। तो मैंने छः अंडे लिए थे, तो अब मैं एक एक करके सभी अंडों में इस तरीके से कट लगा दूंगी। कट एहतियात से लगाइए, थोड़े गहरे ना हो जाएं, अगर गहरे हो जाएंगे तो बीच में से अंडा टूट जाएगा। तो इस तरीके से आप कट लगा लीजिए सभी अंडों में। तो देखिए सब अंडों में कट लगा लिया है और इधर मैंने तेल को गरम कर लिया था और इधर एक बड़े साइज़ की प्याज को चॉप्ड करके इसमें तेल में फ्राई करेंगे, बढ़िया करके गोल्डन ब्राउन कर लेंगे। तो जब प्याज गोल्डन ब्राउन हो जाएगी तब हम उसमें शामिल करेंगे एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन की पेस्ट, या एक टेबल स्पून भी बोल सकते हैं, अदरक लहसुन की पेस्ट ऐड कर दीजिए और इसको 10-15 सेकंड के लिए सौते कर लीजिए। और उसके बाद मसाले हैं जिसमें दो चम्मच लाल मिर्च, दो चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच हल्दी, एक चम्मच नमक और आधी चम्मच गरम मसाला पाउडर।
बस अब इस मसाले को ना इसमें तेल में, प्याज में अच्छे से भून लेना है। इतना ज़बरदस्त भूनिए इसको कि खूब जब तक मसाला तेल ना छोड़ दे, बढ़िया करके तब तक आपको इस मसाले को भून लेना है। थोड़ा कवर करके कुक करेंगे तो मॉइस्चर में अच्छा अच्छे से कुक होगा। तो देखिए तेल रिलीज़ हो गया है, मसाला भी काफ़ी दानेदार हो गया है। तो अब मसाला हमारा कुक हो चुका है बढ़िया करके। तो अब हम इसमें शामिल करेंगे एक चौथाई कप, यानी दो या तीन टेबल स्पून होंगे दही। तो इसको अच्छे से फेंट लीजिए, इसको बढ़िया करके कुक कर लीजिए कि दही की जो भी रॉ स्मेल है, कच्चापन है और जो भी इसमें पार्टिकल्स हैं ये एकदम मसाले में एब्जॉर्ब हो जाएं। जब तक आपको इस मसाले को खूब भून लेना। तो अब देखिए, तो अब इसमें मैं शामिल करूँगी एक अंडा, जिसको मैंने महीन महीन चॉप्ड कर लिया है, ये जर्दी के साथ है। तो इसको मैंने बारीक बारीक चॉप्ड करके इसमें शामिल करूँगी, क्योंकि इससे जो ग्रेवी का टेस्ट ना बहुत बेहतरीन हो जाएंगे। जो अंडे के चंक्स मुंह में आएंगे तो वो बहुत अच्छे लगेंगे और ग्रेवी कुछ different लगेगी। थोड़ा सा इसमें पानी शामिल करेंगे और फिर इसको पका लेंगे बढ़िया करके। पानी आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से शामिल करिए, अगर आपको पतला रखना है या आपको गाढ़ा रखना है वैसा। अब मैं इसमें शामिल कर रही हूँ आधा चम्मच और गरम मसाला, आधा चम्मच मैं पहले ऐड कर चुकी हूँ, जिसमें हमारे मतलब ज़ीरा पाउडर भी ऐड था। तो अब हम इसमें एक एक करके एहतियात से अंडे शामिल कर देंगे। अंडा एक ब्रेक हो गया था कट लगाते टाइम, तो इसलिए आप लोग एहतियात से लगाइए। और एक अंडा मतलब उबालते टाइम ख़राब हो चुका था, क्योंकि ऑलरेडी वो शायद चटका हुआ अंडा था, तो इसलिए वो बॉईल कर, करते टाइम चटक चुका था। तो इसलिए आप हमेशा एक अंडा एक्स्ट्रा ही बॉईल करें, तो एक अंडा एक्स्ट्रा रखें। तो अक्सर अंडे चटके हुए होते हैं जो पता नहीं लगते, तो वो ख़राब हो जाते हैं। तो अगर आपको पाँच उबालने हैं तो आप छः रखिए। तो देखिए पानी थोड़ा सा शामिल कर दीजिए और बस हरे धनिए से गार्निश कर दीजिए। और जब बॉइल्स आ जाएं और गैस ऑफ कर दीजिए और उसके बाद हरे धनिए से गार्निश कर दीजिए। हमारी इंस्टेंट अंडा करी बनकर एकदम रेडी है। इसके अंडे में अंदर अंदर तक जायका एकदम आ चुका है और ये खाने में भी थोड़ी different और टेस्टी लगती है। तो आप इसको ज़रूर से बनाइएगा और अगर रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और अगर अगेन आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और मेरी वीडियोस को प्लीज़ ओपन करके क्लिक करके अंदर जाकर ही प्लीज़ वॉच करिएगा, तो इससे मुझे काफ़ी सपोर्ट मिलेगा और कमेंट भी कर दीजिएगा। तो हमारे साथ यूं ही जुड़े रहिए, हमारे रेसिपीज़ को सपोर्ट करिए, हमको सपोर्ट करिए। जज़ाकल्लाहु खैर, अल्लाह हाफ़िज़।